पीएम नरेंद्र मोदी आज पीएम आवास ग्रामीण के लाभार्थियों को देंगे चेक। छह लाख से ज्यादा ग्रामीणों को मिलेंगे पैसे। फाइनेंशियल सहायता की रकम छब्बीस सौ इक्यानवे करोड़ रुपए तय। बजट से पहले तीस जनवरी को होगी सर्वदलीय बैठक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे अध्यक्षता। सर्वदलीय बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। PM Modi ने guru govind singh जी की जयंती पर उन्हें किया नमन। कहा, उनका जीवन न्याय संगत और समावेशी समाज के निर्माण के लिए समर्पित था। कृषि कानून को लेकर सरकार और किसानों के बीच दसवें दौर की बातचीत आज। Supreme Court में भी आज ही होगी सुनवाई। कानून रद्द करने की मांग पर अड़े किसान। राजस्थान में सीएम गहलोत ने आज शाम को बुलाई कैबिनेट बैठक। मंत्रिमंडल फेरबदल पर चर्चा संभव। पायलट के समर्थकों को मिल सकता है पद। बंगाल विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मियां तेज। चुनाव आयोग की टीम का बंगाल दौरा आज से। बीजेपी की भी चुनाव को लेकर अहम बैठक। शाह और नड्डा होंगे शामिल। प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिवपाल सिंह यादव ने खोली बीजेपी की पोल। कहा, बीजेपी ने कई बार ऑफर दिए। चीन के मुद्दे पर ओवैसी ने PM Modi को घेरा। ओवैसी ने PM Modi को बताया कमजोर। प्रधानमंत्री बोले, वो चीन का नाम लेने से डरते हैं। महाराष्ट्र के मुंबई में आज से खुलेंगे कॉलेज। सख्त गाइडलाइंस के साथ शुरू होगी पढ़ाई। मध्य प्रदेश में भी कॉलेजों में आज से नियमित कक्षाएं हुई शुरू। पड़ोसी देशों से संबंध सुधारने में जुटा भारत। आज बांग्लादेश समेत छह देशों को भेजी जाएगी कोविशील्ड की मुफ्त डोज। PM Modi ने किया था वादा। Joe Biden के हाथ में होगी दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क की कमान। America के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति होंगे बाइडेन। पांच लाख भारतीयों को पहले दिन देंगे खुशखबरी। गृह राज्य छोड़ते वक्त बेटे को याद करके भावुक हुए Joe Biden. अपने आप को बताया डेलावेयर का बेटा। लंबे करियर में सेवा करने के लिए धन्यवाद दिया। America में डोनाल्ड ट्रंप ने दिया विदाई भाषण। कैपिटल भवन हंगामे और चीन का किया जिक्र। हंगामे को अमेरिकी मूल्यों के खिलाफ बताया। नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज का आरोप, इमरान खान की पार्टी को भारत से मिलता है फंड। लिया बीजेपी सदस्य का नाम। सोशल मीडिया पर थाईलैंड के राजा का अपमान। महिला को रिकॉर्ड तैंतालीस साल कैद की सजा। महामहिम सम्मान कानून की उनतीस धाराओं का उल्लंघन करने का दोषी करार। बढ़त पर खुला शेयर बाजार। उनचास हजार चार सौ के पार sensex. nifty बारह अंक की मामूली तेजी के साथ चौदह हजार पाँच सौ तैंतीस के स्तर पर कर रहा कारोबार। घरेलू बाजार में दो दिन लगातार बढ़ोतरी के बाद आज कीमतों में फेरबदल नहीं। पहले लगातार दो दिनों तक पेट्रोल और डीजल हर रोज पच्चीस पच्चीस पैसे हो गए थे महंगे। आई बी सी के संशोधन को Supreme Court ने ठहराया वैध। नेशनल कंपनी लॉ बोर्ड के सामने कम से कम सौ बायर्स के साथ हों तभी अर्जी हो सकती है दाखिल। एस बी आई अपने ग्राहकों को घर पर बैंकिंग सेवाएं करा रहा उपलब्ध। बैंक ने S B I doorstep banking शुरू की। लाभ लेने के लिए ग्राहकों को करवाना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन। महामारी के दौरान बेपटरी हुई hotel guest house industry. Budget में कारोबारियों को खासा उम्मीद, सरकार दे सकती है राहत।